Hello everyone, welcome back, Rudra Mayank Tripathi this side. So जब हम बात कर रहे होते हैं किसी स्टेट Agriculture यूनिवर्सिटीज़ की, या अगर हम यूँ कहें कि बात कर रहे हैं UPCATET की, तो वहाँ पे कई सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जिससे हमें देखना ज़रूरी है, राइट। तो इन सारी चीज़ों के बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे। जैसे कि आप सभी जानते हैं UPCATET की नोटिफिकेशन ब्रोच आ चुकी है। फर्स्ट मार्च को ये रिलीज हुई थी और आज लगभग मैं पाँच दिन बाद ये वीडियो बना रहा हूँ। I am so sorry about this, but हाँ, मैं इतनी गारंटी लेता हूँ कि अगर आप इस वीडियो को पूरा देखते हो तो आपको UPCATET से रिलेटेड जितनी भी क्वेरीज़ हैं लगभग 99% आपकी क्लियर हो जाएगी, या 90% आपकी तो क्लियर हो ही जाएगी। इसके अलावा भी अगर आपके पास कोई भी क्वेरी या सजेशन होता है इस वीडियो से related, then you can text me on Instagram और फेसबुक, और otherwise you can comment in comment box, right. तो इस वीडियो में बेसिकली हम किन किन चीज़ों के बारे में बात करेंगे उसके ऊपर डिस्कस कर लेते हैं। आगे हम बात करेंगे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, जिसमें आपका मार्क्स से लेकर के जो आपकी प्रीवियस यानी ट्वेल्थ में जो आपका बैकग्राउंड परफॉर्मेंस रहा है उससे लेकर के आपकी जो वहाँ पे निवास होता है, इन सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में। उसके बाद हम बात करेंगे रिजर्वेशन के बारे में, फिर हम बात करेंगे वेटेज ऑफ स्पोर्ट पर्सन के बारे में। अगर आप ट्वेल्थ में आपका बैकग्राउंड स्पोर्ट्स से रिलेटेड है तो आपको कितने परसेंटेज छूट मिल सकती है, इस पर भी बात करेंगे। एप्लीकेशन फ़ी के बारे में बात करेंगे, एग्जाम सिलेबस के बारे में थोड़ी सी बात करेंगे, ज़्यादा बात नहीं कर पाएंगे एग्जाम सिलेबस के बारे में क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। उसके बाद हम बात करेंगे सीट्स के बारे में, फिर हम बात करेंगे कि अगर आपका UPCATET के थ्रू एडमिशन होता है तो आपको कितना फ़ी देना पड़ेगा अगर आप यूनिवर्सिटी में जाते हो एडमिशन के लिए। तो फिर हम बात करेंगे सबसे इम्पोर्टेंट और जिसमें अधिकतर लोग बात नहीं करते इस चीज़ के बारे में, वो है स्कॉलरशिप। अगर आपका ग्रेजुएशन आप करने जा रहे हो तो स्कॉलरशिप होता है, वो आपको किन किन क्षेत्र से या किन किन सेक्शन से आपको स्कॉलरशिप मिल सकता है, इन सारी चीज़ों के बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो आने वाले कुछ टाइम तक हमारे साथ बने रहिए। हाँ, वीडियो लेट हुई है बट I am sure कि आपकी ये जो वीडियो लेट हुई है इसकी जो भी प्रॉब्लम्स हैं यानी आपकी जो भी शिकायतें हैं इस वीडियो में नहीं रहेंगी। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
सो, जब भी हम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात कर रहे होते हैं then we have a two sections in state universities. Like जब हम यूनिवर्सिटी में आते हैं, स्टेट Agriculture यूनिवर्सिटी में आते हैं, तो एलिजिबिलिटी दो सेक्शंस में बढ़ जाती है। पहला जो होता है वो होता है रेसिडेंस और दूसरा जो सेक्शन होता है वो होता है क्वालिफिकेशंस। तो जो बेसिकली जो रेसिडेंसी होती है वो इतना, ये सारी लगभग पांच सेक्शंस हैं। पढ़ने के बाद मुझे ये समझ में आया कि अगर आप Uttar Pradesh से बिलोंग करते हैं then you are free to fill this form. Otherwise आपके फादर या आपके पेरेंट्स अगर यहाँ पे वर्क कर रहे हैं, अराउंड पाँच साल से ज़्यादा हो गया वर्क करते हुए, या गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं यहाँ पे, then you are also free to fill this form. अच्छा, दो कंडीशंस हैं। तीसरी कंडीशन ये भी है कि अगर आप पाँच साल से ज़्यादा यहाँ से मतलब एजुकेशन से रिलेटेड यहाँ पे रह रहे हैं, then you are also free for fill this form, right. इसके अलावा थर्ड सॉरी फोर्थ हमारा जो सेक्शंस है ये वाला, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप आपके पेरेंट्स जो हैं वो सिविल सर्वेंट हैं, या अगर आप किसी ऐसे गवर्नमेंट जॉब में कर रहे हैं, या वो किसी गवर्नमेंट जॉब में है, then you are also free to fill this form, right. इसके अलावा अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी क्वेरी होती है तो आप मुझे टेक्स्ट कर देना इंस्टाग्राम में, मैं आपको डीपली समझा दूंगा, या आप इसको पॉज करके भी पूरा पढ़ सकते हो, राइट। अच्छा, सेकंड जो एलिजिबिलिटी आती है वो होती है आपकी, वो आती है आपकी क्वालिफिकेशंस की, एजुकेशन एलिजिबिलिटी, यानी एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या क्या होनी चाहिए, तो वो भी आप यहाँ से देख देख सकते हो। सो, इस चार्ट को देखने के बाद से ना आपको इतना तो आइडिया हो ही जाएगा कि इसके बाद से भी आप agriculture के अलावा भी और कौन कौन से फॉर्म डाल सकते हो, आई I mean mean, कौन कौन से सब्जेक्ट चूज कर सकते हो, राइट। अच्छा, यहाँ पे दो चीज़ें मैं क्लियर कर दूँ सब्जेक्ट्स के नाम, जैसे कि पीएजी जो है वो इंडिकेट करता है agriculture को, पीसीबी जो है वो इंडिकेट करता है, आप लोगों को पता ही होगा, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी को, पीसीएम फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स को यहाँ पे इंडिकेट कर रहा है। तो उस हिसाब से आप इस, इस चार्ट को आप देख लो और समझ लो, राइट, पॉज करके। अच्छा, नेक्स्ट जो हमारा है सेक्शन वो है रिजर्वेशन का। वन सेकेंड, हाँ, रिजर्वेशन का। अच्छा, रिजर्वेशन जो है ना ये आपका सेम आईसीआर जितना रिजर्वेशन देता है जिन जिन कैंडिडेट्स को, वही चीज़ें हैं। बस यहाँ पे जो आपका सेकेंड सेक्शन का जो रिजर्वेशन है वो थोड़ा हम लोग देखते हुए चलेंगे। फर्स्ट को आगे देख लेते हैं। जैसे कि एससी को यहाँ पे 21% का रिजर्वेशन मिलता है, एसटी को 2% का, ओबीसी को 27% का, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट को 10% का, और जो जनरल कैटेगरी है उसको 40% का यहाँ पे रिजर्वेशन अवेलेबल यहाँ पे मिलता है, राइट। अच्छा, सेकेंड सेक्शंस का जो रिजर्वेशन है वो भी देखते हुए चलते हैं। अगर आपके पेरेंट्स फ्रीडम फाइटर थे, अगर आप आपके फैमिली में कोई फ्रीडम फाइटर था, then you get two percent of reservation. P W P W D candidate हैं अगर आप, तो आपको पाँच परसेंट का रिजर्वेशन मिलता है। अगर आपके पेरेंट्स डिफेंस में हैं, then you get one percent reservation. और इसके अलावा I think ये जो रिजर्वेशन है ना दो सेक्शंस में, वो agriculture वालों को नहीं मिलता है। वो एक बार आप लोग कंफर्म कर लेना, I think ये नहीं ही मिलता है, कंफर्म करने की कोई जरूरत नहीं है, ये नहीं मिलता है आप लोग को रिजर्वेशन। अच्छा, नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक है वो आता है वेटेज ऑफ स्पोर्ट्स पर्सन। अच्छा, स्पोर्ट्स पर्सन यहाँ पे तो बेसिकली ये जो चीज़ होती है ना, अगर आप अपने स्कूल्स में स्पोर्ट्स स्पोर्ट्स सेक्शंस में थे या आपने स्कूल्स के साथ स्कूल के अंडर में खेला है, then you get you can get two percent reservation as a sport person, right. अच्छा, यहाँ पे अब नेक्स्ट टॉपिक आता है एप्लीकेशन फ़ी के बारे में, राइट। एप्लीकेशन फ़ी जो है वो स्पेशली जनरल कैटेगरी के लिए, ओबीसी कैटेगरी के लिए और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए ट्वेल्व हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ आपको देने होंगे और एस सी एस टी कैंडिडेट को एक हज़ार पचास रुपये यानी वन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ देने होंगे। अच्छा, नेक्स्ट जो टॉपिक है हमारा वो है एग्ज़ाम मेथड, राइट। अच्छा, यहाँ पे एग्ज़ाम मेथड में आपको डिक्लेयर किया गया है कौन कौन से सेक्शंस हैं, कैसे कैसे आप आ, कौन कौन से एग्ज़ाम देने के लिए एलिजिबल होगे। इसको आप पॉज करके पढ़ सकते हो या डायरेक्टली मैं भी बता देता हूँ। अगर आप पीसीबी कैंडिडेट हैं, यानी कि अगर आपका ग्रेजुएशन सॉरी अगर आपका ट्वेल्थ अगर फिजिक्स केमिस्ट्री बायो से कंप्लीट होता है, then you are free to fill I mean free to enter BSc agriculture, BSc honours agriculture, right, BSc honours horticulture, community science, home science, forestry, BVSc, BFSc, BTech biotechnology, food technology, dairy technology जैसे कोर्सेज में आप एडमिशन ले सकते हो। अच्छा, इन सारी चीज़ों के बारे में पता ना हो ना तो एक बार मेरा चैनल स्क्रॉल कर लेना, मैंने इसके ऊपर एक दो सब्जेक्ट्स के ऊपर वीडियो बना रखी है, आप उसको भी देख सकते हो। सेकेंड जो है हमारा पीसीएम सेक्शंस के लिए है, तो अगर आप पीसीएम ग्रुप से आते हो then you are free, then you can go for agriculture, horticulture, community science, home science, forestry, agriculture engineering, dairy technology, biotechnology, food technology, right. अगर आप agriculture ग्रुप से आते हो तो आप UPCATET के through BSc agriculture, horticulture, community science, home science, forestry, BFSc, BTech agriculture engineering, dairy technology, biotechnology और फूड टेक्नोलॉजी जैसे कोर्सेज के साथ जा सकते हो, राइट। नेक्स्ट पे हम चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पे, वो है हमारा क्वेश्चंस का पैटर्न कैसे होगा आपके पेपर में। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप देखिए, फैक्ट ये होता है कि अगर आपको क्वेश्चंस पता हैं किन किन सेक्शन से आ रहे हैं तो आपका प्रिपरेशन टेन टू ट्वेंटी परसेंट यहीं पे हो जाता है, राइट। पेपर आप किस पेपर आप किसके थ्रू देते हैं, किस मोड से दे रहे हो, यहाँ पे भी आपका दस से पंद्रह परसेंट आपका पेपर का प्रिपरेशन यहीं पे हो जाता है, क्योंकि उस हिसाब से आप प्रिपेयर कर रहे होते हो। लाइक अगर आप पीसीबी ग्रुप से हो तो आपको general knowledge, physics, chemistry, biology के क्वेश्चन सॉल्व करने होंगे, जिसमें जनरल नॉलेज का जो पेपर होता है वो मात्र ट्वेंटी क्वेश्चंस होते हैं जनरल नॉलेज के, फिजिक्स के पचास, केमिस्ट्री के पचास और बायो के अस्सी क्वेश्चंस आपको देने होंगे। टोटल टू हंड्रेड क्वेश्चंस के आंसर आपको देने होंगे। अगर आप मैथ ग्रुप से आते हो यानी पीसीएम ग्रुप से आते हो तो जनरल नॉलेज के ट्वेंटी क्वेश्चंस, फिजिक्स के फिफ्टी क्वेश्चंस, केमिस्ट्री के फिफ्टी क्वेश्चंस, मैथ के एटी क्वेश्चंस के आंसर्स आपको देने होंगे। टोटल टू हंड्रेड क्वेश्चंस के आपको आंसर देने होंगे। थर्ड आता है हमारा agriculture ग्रुप, जिसमें आपको जनरल नॉलेज के ट्वेंटी क्वेश्चंस, एग्री फिजिक्स के ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस, एग्री केमिस्ट्री के ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस, एग्री जूलॉजी के ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस, एग्री बॉटनी के ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस, एग्रोनॉमी के twenty five questions, animal husbandry and dairying के टेन क्वेश्चंस, हॉर्टिकल्चर के फिफ्टीन क्वेश्चंस, एग्री इंजीनियरिंग के ten questions, agri statistics and mathematics के आपको ट्वेंटी क्वेश्चन यानी टोटल टू हंड्रेड क्वेश्चंस के आंसर देने होंगे।
तो ये हुई एग्ज़ाम के पेपर के पैटर्न की बात। अभी हम बात करते हैं, अभी हम बात करते हैं सीट्स की। अच्छा, सीट में ना दो सीट होती है, एक फ्री सीट होती है, एक पेड सीट होती है। फ्री सीट जो होती है वो अगर आप जैसे कि काउंसलिंग होती है ना, उसमें पता चलता है फ्री सीट्स में अगर आप आ जाते हो तो आपको उतने एक्स्ट्रा पैसे चार्ज नहीं करने होते। सीट्स देखते हुए चलते हैं, लाइक अगर bsc agriculture, अच्छा फर्स्ट जो कॉलेज है ना C S A U A N T Kanpur जो ऊपर लिखा हुआ है, वो स्पेशली चौदह sorry Chandrashekhar Azad university agriculture and technology Kanpur है। सेकेंड जो है वो है, अच्छा सेकेंड जो है वो है Acharya Narendra Deva university agriculture and technology Ayodhya में जो है। थर्ड जो है वो है Sardar Vallabhbhai Patel university agriculture and technology, वो मेरठ में है। और दूसरा जो है Banda university agriculture and technology जो कि बांदा में है, राइट। इससे हम ऐसे समझेंगे first section, second section, third section and fourth section. तो फर्स्ट सेक्शन की बात करें तो इसमें bsc agriculture के अराउंड 77 फ्री सीट्स हैं, 25 पेड सीट्स हैं। एनआरआई स्पोर्ट्स पर्सन में 20 सीट्स है, ट्वेंटी सॉरी ट्वेंटी सीट्स है और टोटल 114 सीट्स अवेलेबल है। अच्छा, सेकंड सेक्शन में हम बात करें तो फ्री 95 सीट्स है, पेड 35 सीट्स है, स्पोर्ट्स पर्सन की 2 सीट्स है और टोटल 132 सीट्स है। अच्छा, इसका एक और कैंपस आजमगढ़ कैंपस है, उसमें 65 सीट्स फ्री हैं और 50 पेड सीट्स है, टोटल 80 सीट्स आपको आजमगढ़ कैंपस में है। थर्ड सेक्शन की बात करें तो 72 फ्री सीट्स हैं, 30 पेड सीट्स हैं, स्पोर्ट्स पर्सन और एनआरआई स्टूडेंट्स के लिए 15 सीट्स हैं और 170 सीट्स जो हैं वो टोटल हैं। फोर्थ सेक्शन की बात करें तो आपका bsc agriculture में अराउंड फ्री 72 सीट्स हैं, पेड 30 सीट्स हैं, एनआरआई स्पोर्ट्स पर्सन के 2 सीट्स हैं और टोटल 104 सीट्स हैं। हर चीज़ को डील करते हुए नहीं चलते, डायरेक्टली हम बात करते हैं कितनी कितनी सीट्स कहाँ कहाँ हैं। अब लाइक Bsc Horticulture में आपको टोटल 33 सीट्स हैं आपको फर्स्ट सेक्शन में, और अयोध्या में आपको 86, 80 सीट्स हैं और मेरठ में 44 सीट्स हैं, बांदा में 104 सीट्स हैं। बीएससी ऑनर्स फॉरेस्ट्री की आपको कानपुर में 33 सीट्स हैं और उसके बाद डायरेक्ट बांदा में 62 सीट्स आपको मिलेंगी। उसके बाद से फिशरी साइंस के लिए आपको कानपुर में 40 सीट्स हैं और अयोध्या में थर्टी फोर, थर्टी वन सीट्स हैं। अच्छा, B B S C and A H के लिए आपको डायरेक्ट अयोध्या में 68 सीट्स मिल रही हैं और मेरठ में 68 सीट्स सीट्स अवेलेबल है। बायोटेक्नोलॉजी की आपको जो सीट है वो डायरेक्टली मेरठ में 135 सीट्स हैं। Agriculture इंजीनियरिंग की आपको कानपुर में 36 सीट्स हैं और अयोध्या में 80 सीट्स हैं। इसके अलावा आपको मेरठ में 44 सीट है और बांदा में 40 सीट्स हैं। डेयरी टेक्नोलॉजी की आपको कानपुर में 40 सीट है और इसके बाद से डायरेक्ट आपको मेरठ में 44 सीट है। फूड टेक्नोलॉजी की आपको डायरेक्ट सीट मिलेगी मेरठ में 44 सीट्स हैं और बांदा में 40 सीट्स हैं। तो ये पूरी सीट की स्टैटिक्स है कि कहाँ कहाँ पे कितनी सीट्स है। अगर आपको समझ में नहीं आया तो पॉज करके समझ लेना, otherwise you can text me on Instagram.
सो, अब फ़ी स्ट्रक्चर की बात करते हैं। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है फ़ी अगर आप कहीं एडमिशन लेने जा रहे हो। अच्छा, ये फ़ी के फ़ी के बारे में बात करने से पहले मैं दो चीज़ें यहाँ पे क्लियर कर दूँ। ये जो फ़ी है ना वो आने वाले टाइम में चेंज हो सकता है, बढ़ सकता है, घट सकता है। और दूसरी चीज़, अगर आप जाते हो तो हो सकता है कुछ पैसे एक्स्ट्रा लगते हैं कहीं कहीं, तो वो चीज़ें यहाँ पे मे बी ऐड ना हो, राइट। तो ये बात करते हैं, तो आपको एडमिशन के टाइम अराउंड सिक्स थाउजेंड रुपीज़ देने होंगे अगर आप BSc agriculture, community science, horticulture, BTech biotechnology और बीएफएससी या फॉरेस्ट्री जैसे सब्जेक्ट्स में जाते हो एडमिशन कराने तो। बीबीएससी और एएस में जाते हो तो आपको अराउंड एट थाउजेंड रुपीज़ आपको देने होंगे। थर्ड आता है आपको सेमेस्टर ड्यूज़ की बात करें, सेमेस्टर में आपको अराउंड आपको twenty thousand five hundred rupees और सेकंड सेक्शन की बात करें seventy one thousand six hundred fifty rupees plus additional charges भी लगते हैं। हॉस्टल्स की बात करें तो आपको फर्स्ट सेक्शन में सिक्स थाउजेंड रुपीज़ पर एनुअम देने हैं और सेकंड सेक्शन की बात करें तो eleven thousand rupees पर सेक्शन देने हैं। अच्छा, ये तो बात हुई फी स्ट्रक्चर की, right. Free paid sorry free fee structure की, I mean free seats fee structure की। अब बात करते हैं अगर आप पेड सीट्स लेते हैं तो आपको कितने परसेंट कितने पैसे देने होंगे। तो बीएससी bsc agriculture के लिए आपको टोटल टू लैक्स रुपीज़ देने होंगे और उसका पूरा आपको बताया जाएगा, फोर सेक्शन में आपको बांट देने हैं। उसके बाद से horticulture, forestry, B F S C, B F S C honour, community science, B tech food technology, B tech agri engineering और डेयरी टेक्नोलॉजी के लिए आपको फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ देने हैं एडमिशन के टाइम। बायोटेक्नोलॉजी में आपको अराउंड वन लाख रुपीज़ आपको देने पड़ेंगे। ये दो सेक्शन में आपको देने पड़ेंगे, जो कि एक एडमिशन के टाइम फिफ्टी थाउजेंड और थर्ड ईयर में आपको अराउंड फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ देने होंगे। सो दैट्स ऑल। इसके बाद से अच्छा एक चीज़ और छूट गया, वो है स्कॉलरशिप। देखिए स्कॉलरशिप क्या है ना, वो कई वेरिएबल्स में मिलती है, आप इसको पॉज करके देख लो। आ, कई सारे ऐसे स्कॉलरशिप है इसके एडिशनल में भी जो आपको UGC और हाँ UGC के थ्रू प्रोवाइड कराए जाते हैं ग्रेजुएशन लेवल पे। सो, ये थी वीडियो UPCATET के UG कोर्सेज के बारे में। सो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो, आपको सारी डिटेल्स आपको समझ में आ गए हो। अगर कहीं भी कोई भी दिक्कत होती है तो आप मुझे डायरेक्टली टेक्स्ट कर सकते हो इंस्टाग्राम या फेसबुक के through, otherwise you can text on comment box. So so मिलते हैं जल्दी किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care, stay alert, bye bye.